दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैंने आप लोगों के लिए टॉप थ्री स्मार्टफोन पंद्रह हज़ार के प्राइस पॉइंट पर सेलेक्ट किए हैं। तो अगर आप कोई बेस्ट कैमरा स्मार्टफोन बाय करने का सोच रहे हैं या फिर परफॉर्मेंस वाला स्मार्टफोन बाय करने का सोच रहे हैं तो आप इस वीडियो को विदाउट स्किप किए देखना, because ये तीनों स्मार्टफोन मैंने रिसर्च एनालाइज रिव्यू करने के बाद सेलेक्ट किए हैं। दोस्तों, विदाउट टाइम वेस्ट किए तीनों स्मार्टफोनों के फीचर्स विद प्राइस मैं आपको बताने वाला हूं, तो आप इस वीडियो को विदाउट स्किप किए देखना। चलिए दोस्तों, इस लिस्ट का फर्स्ट स्मार्टफोन रहता है सैमसंग की तरफ से गैलेक्सी एम थर्टी फोर। बहुत सारे भाई लोग कमेंट करते हैं कि भाई पंद्रह हज़ार के प्राइस पॉइंट पर हमें तो सैमसंग का ही स्मार्टफोन बाय करना है, तो बेस्ट स्मार्टफोन सजेस्ट कर दो। आप definitely Galaxy M thirty five five G को कंसीडर कर सकते हैं, M thirty four five G को, because इसमें आपको प्रीमियम डिज़ाइन के साथ फीचर्स काफ़ी अच्छे दिए गए हैं फाइव जी कनेक्टिविटी के साथ। स्टेप बाय स्टेप सारे फीचर मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। डिस्प्ले में कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया गया है, सुपर Amoled Display दिया गया है सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस का, one twenty hertz fast refresh rate के साथ, थाउजेंड नीट्स की पीक ब्राइटनेस दी गई डिस्प्ले में, एटी थ्री पॉइंट वन परसेंट का स्क्रीन टू बॉडी रेशो है, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन है। इसमें सैमसंग की तरफ से आने वाला सीपीयू दिया गया है, लाइक प्रोसेसर एक्सिनोस twelve hundred eighty five five nanometer के साथ आता है, फाइव जी है, और साथ ही ये स्मार्टफोन अपग्रेडेबल एंड्रॉइड फोर्टीन है, लाइक लेटेस्ट आपको वर्जन पर देखने को मिलेगा। ये स्मार्टफोन वन you आई सिक्स पर रन करता है, six G B RAM one twenty eight G B का बेस वेरिएंट है, U F S two point two type की स्टोरेज दी गई है। रियर पार्ट में ट्रिपल कैमरा सेटअप है, मेन प्राइमरी कैमरा आपको फिफ्टी मेगापिक्सल का देखने को मिलता है with O I S, O I S आपको सपोर्ट देखने को मिलेगा रियर कैमरे में, और एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस है, टू मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस है, four K thirty F P S like frame rate per second पर इजीली मैक्स वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। फ्रंट में थर्टीन मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है, थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक है, ओ टी जी सपोर्ट करता है smartphone, side mounted fingerprint sensor है, साथ ही सिक्स थाउजेंड एम एच की बहुत ही ज़्यादा बड़ी बैटरी दी गई है ट्वेंटी फाइव वॉट फास्ट चार्जिंग के साथ। इसमें आपको फास्ट चार्जिंग नहीं देखने को मिलेगा, मैंने आपको गलत कर दिया है, ट्वेंटी फाइव वॉट की चार्जिंग देखने को मिलेगी। ओके, साथ ही तीन प्रीमियम कलर स्कीम दी गई है, midnight blue, prism silver, waterfall blue, जो कि आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई सा कलर ऑप्शन भी बाय कर सकते हैं। बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करें तो 208 ग्राम का वेट है, थोड़ा सा हैवी वेट है और थोड़ा सा बल्कि भी है because बड़ी बैटरी दी गई है सिक्स थाउजेंड एम एच की। ग्रैब कर सकते हो Galaxy M thirty four five G को because पंद्रह हज़ार के प्राइस पॉइंट पर काफ़ी अच्छे फीचर देखने को मिल जाते हैं एडवांस। ओके, नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में बात करते हैं जो कि रहता है टेक्नो पोवा फाइव प्रो। यहाँ पर कंपनी की तरफ से फीचर्स को लेकर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया गया है, एडवांस फीचर और देखने को मिलते हैं अदर फोनों के अकॉर्डिंग। स्टेप बाय स्टेप सारे फीचर मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। सबसे पहले बात करते हैं डिस्प्ले के बारे में। I P S L C D six point seventy eight inches का फ्लैट डिस्प्ले पैनल दिया गया है, one twenty hertz fast refresh rate है, फिफ्टी नीट्स की लाइक फाइव हंड्रेड एटी नीट्स की पीक ब्राइटनेस दी गई है एंड एटी फोर पॉइंट सिक्स परसेंट का स्क्रीन टू बॉडी रेशो है। मीडिया टेक की तरफ से डायमेंसिटी सिक्स थाउजेंड एटी प्रोसेसर दिया गया है, फाइव जी सिक्स नानोमीटर के साथ आता है, एंड्रॉइड वर्जन लेटेस्ट थर्टीन पर बेस्ड है, एच आई ओ एस थर्टीन पर ये स्मार्टफोन रन करता है। डेडिकेटेड स्लॉट दिया गया है, eight G B RAM one twenty eight G B का बेस वेरिएंट है। रियर पार्ट में डुअल कैमरा सेटअप है, मेन प्राइमरी कैमरा फिफ्टी मेगापिक्सल का है, zero point zero eight megapixel का एक्सिलरी लेंस दिया गया है, डुअल कैमरा सेटअप है रियर पार्ट में। फ्रंट में सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है, स्टीरियो स्पीकर्स हैं, थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है, फाइव थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी दी गई है सिक्सटी एट वॉट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ।
आप 30 मिनट के अंदर 100% इजीली स्मार्टफोन को चार्ज कर पाएंगे। यहाँ पर कंपनी की तरफ से तीन प्रीमियम कलर स्कीम देखने को मिलती है। स्मार्टफोन के बेस वेरिएंट के प्राइस आपको बारह हज़ार देखने को मिलेंगे। एंड अगर आप इसी स्मार्टफोन के बेस वेरिएंट को बाय करेंगे क्रेडिट कार्ड के थ्रू तो ये स्मार्टफोन आपको दस हज़ार या फिर ग्यारह हज़ार के प्राइस पॉइंट पर भी देखने को मिल जाता है। लास्ट में बात करते हैं स्मार्टफोन की बिल्ड क्वालिटी के बारे में। तो दोस्तों बैक और फ्रेम दोनों प्लास्टिक के दिए गए हैं। स्मार्टफोन के अंदर बैक पैनल पर मल्टीपल एलईडी लाइट्स देखने को मिलती हैं जो कि मल्टी कलर्स की हैं, नथिंग फोन वन की तरह, जो कि आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलेंगे तो ब्लिंक करेंगी, लो बैटरी इंडिकेटर ब्लिंक करेगा, गेम एक्शन पर आपको ब्लिंक करते हुए देखने को मिलेंगी अगर आप गेमिंग करेंगे स्मार्टफोन के अंदर तब। 212 ग्राम का वेट है, नाइन एम एम की थिकनेस है। टेक्नो पोवा फाइव प्रो एक लाइक अफोर्डेबल प्राइस पॉइंट पर काफ़ी अच्छा पैकेज है, ग्रैब कर सकते हो इस प्राइस पॉइंट पर। नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में बात करते हैं दोस्तों, जो कि रहता है रियलमी की तरफ से नार्जो 60। प्राइस के पॉइंट ऑफ व्यू से स्मार्टफोन के अंदर फीचर्स काफ़ी अच्छे दिए गए हैं। यहाँ पर आपको रियलमी की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है, डिज़ाइन आप ऑफिशियल वीडियो में देख सकते हैं जो कि आपको पसंद आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता है, बिकॉज वो अपनी अपनी पसंद के ऊपर डिपेंड करता है। यहाँ पर ये स्मार्टफोन की डिज़ाइन पर्सनली मेरे को अच्छी लगती है। और सबसे पहले मैं आपको बता दूं, स्मार्टफोन आपको पंद्रह हज़ार का देखने को नहीं मिलेगा, सोलह हज़ार का है फ्लिपकार्ट और अमेजॉन दोनों प्लेटफॉर्म पर। बट अगर आप क्रेडिट कार्ड या फिर डेबिट कार्ड के थ्रू परचेस करोगे एग्जैक्टली आपको पंद्रह हज़ार का देखने को मिल जाएगा। स्टेप बाय स्टेप फीचर मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। सुपर एमोलेड 6.43 इंचेस का फ्लैट डिस्प्ले पैनल दिया गया है विद 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ। डिस्प्ले में 85.7% का स्क्रीन टू बॉडी रेशो है। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन दी गई है। मीडियाटेक की तरफ से प्रोसेसर दिया गया है डायमेंसिटी लाइक 6020, 7 नैनोमीटर के साथ आता है। एंड्रॉइड वर्जन 13 पर बेस्ड है। रियलमी यूआई 4.0 पर यह स्मार्टफोन रन करता है। डेडिकेटेड स्लॉट दिया गया है, eight G B RAM, one twenty eight G B के बेस वेरिएंट है। रियर पार्ट में ड्यूअल कैमरा सेटअप है, सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा है, टू मेगा पिक्सल का डेप्थ लेंस है। Ten eighty P by thirty frame rate per second पर आप वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं रियर कैमरे से। फ्रंट में सोलह मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। फ्रंट से आप ten eighty P by thirty frame rate per second पर ही वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक दिया गया है तो आप ईयरफोन यूज़ कर सकते हैं। अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। फाइव थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी के साथ थर्टी थ्री वॉट की फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट दी गई है। कंपनी की तरफ से स्मार्टफोन के अंदर दो कलर स्कीम देखने को मिलती है, मास ऑरेंज, कॉस्मिक ब्लैक, जो कि आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई से कलर ऑप्शन भी बाय कर सकते हैं। स्मार्टफोन के अंदर बैक में आपको लाइक बैक पैनल प्लास्टिक का दिया गया है with eco leather finish, frame भी प्लास्टिक का है, गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन डिस्प्ले के अंदर दी गई है। 182 ग्राम का वेट है, सेवन पॉइंट नाइन एम एम की थिकनेस है। ये smartphone better value for money Realme की तरफ से और फीचर लोडेड है, डेफिनेटली ग्रैब कर सकते हो। काफ़ी अच्छा सुपर एमोलेड वाला डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, कैमरा सेटअप भी अच्छा है, बड़ी बैटरी के साथ फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिल जाती है, तो बाय कर सकते हैं इस प्राइस पॉइंट पर। बाकी दोस्तों ये तीनों स्मार्टफोन आपको पंद्रह हज़ार के एग्जैक्ट प्राइस पॉइंट पर देखने को मिल जाएंगे। बाकी तीनों स्मार्टफोन से रिलेटेड कोई डाउट रह गया हो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नया है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन के बटन को प्रेस करके इस वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर देना। मिलते हैं आपसे अगली एक ऐसी ही न्यू इंटरेस्टिंग और अपडेटेड वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.